नमस्कार, कैसे हैं आप? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छे से ग्रो करते होंगे। YouTube channel smart fish farming में आप सभी का स्वागत है। मैं मत्स्य पालक, आपका दोस्त, आपका भाई आशीष यादव। किसान भाइयों, आज के वीडियो में हम आप सबको बताएँगे कि क्या जो आईएमसी और कार फैमिली की मछली होती है, जैसे आईएमसी रोहू कतला मृगल, कार फैमिली यानी कि grass carp, common carp, silver carp, तो इन फैमिली की मछलियों का जो ठंड के महीनों में ग्रोथ होता है वो क्या ग्रोथ होता है या फिर नहीं होता? तो कहने का तात्पर्य है कि क्या आईएमसी और कार्प, रोहू कतला ग्रास, रोहू कतला grass, common carp, silver carp, bighead वगैरह मछलियों का ठंड के महीनों में ग्रोथ होता है या नहीं होता है? तो किसान भाइयों, आज हम आपको इस एक वीडियो में इसी क्वेश्चन का आंसर देंगे। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे वीडियो को आप पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ आप मेरे YouTube channel smart fish farming को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपको वीडियो के माध्यम से machlipalan से संबंधित इसी तरह नई नई जानकारियाँ आप सबके साथ शेयर करते रहेंगे। तो किसान भाइयों, बने रहिए वीडियो के अंत तक। चैनल के छोटे से इंट्रो के बाद फिर आप सबको हम बताते हैं कि क्या आईएमसी और कार फैमिली की मछलियाँ ठंड के महीनों में ग्रोथ लेती हैं, बढ़वार उनका होता है या फिर नहीं होता है। स्टार्ट करते हैं, आपको हम बताते हैं। तो ठंड के महीनों में किसी भी मछली का, केवल ट्राउट फार्मिंग को छोड़ करके किसी भी प्रकार की मछलियों का जो हमारे खासकर उत्तर भारत में पाली जाती हैं, उनका ग्रोथ नहीं होता है। नहीं का मतलब ये नहीं है कि एकदम शून्य होता है, बाकी गर्मी के मुकाबले 15 से 20% ग्रोथ होता है। हालाँकि आप इसको एक्सटेंड भी कर सकते हैं ग्रोथ को, जैसे कि ठंड के महीनों में आप एक एकड़ का तालाब, उसमें एक से दो टाली आप ताज़े मुर्गी का बीट वगैरह गिरा दें, पानी एक्सचेंज करते रहें और प्रॉपर उसको सुबह शाम फीड देते रहें। हर पंद्रह पंद्रह दिन पे या दस दिन पे एक बार नेटिंग करते रहें, मेडिसिन वगैरह का प्रयोग करते रहें। तो ये सारी चीज़ें का प्रयोग करके आप 30 से 40% आईएमसी और कार फैमिली का ग्रोथ ले सकते हैं। और आईएमसी और कार फैमिली में जो ठंड के महीनों में सबसे अच्छा ग्रोथ लेती है वो है ग्रास कार्प। हालाँकि कहा जाता है कि ग्रास कार्प अगर छोटे बच्चे हैं तो ठंड के महीनों में गल जाते हैं, लेकिन वही बच्चे अगर 200 ग्राम 300 ग्राम के हो जाएं तो कितना भी ठंड पड़ता है तो उन्हें आप हरा चारा खिलाएंगे तो वो हरा चारा खाते हैं। तो क्वेश्चन का आंसर ये है कि ठंड के महीनों में मछलियों का ग्रोथ नहीं होता। नहीं का मतलब 10-20% होता है, उसको आप बढ़ा करके 30 से 40% आप कर सकते हैं। उससे ज़्यादा आप कुछ भी कर ले नहीं कर सकते। उससे ज़्यादा आपको करना होगा तो सारे पानी को एक्सचेंज करके हीट करना होगा, यानी कि जैसे फंगाइसिस में पानी को एक्सचेंज किया जाता है ठंडी में बचाने के लिए, उसी प्रकार से करना होगा। तो अगर उस प्रकार से आप करेंगे नर्सरी में रख करके तो छोटे तालाब होने की वजह से मछली ग्रोथ नहीं लेगी, और बड़े तालाब में करेंगे तो उतने आप पानी को एक्सचेंज करके या पानी को गर्म पानी उसमें मोटर के द्वारा नहीं एक्सचेंज कर पाएंगे।
तो कहने का तात्पर्य यही कि आप फंगस से मुर्गी का बीट वगैरह डालें और ग्रास कार्प मछली को हरा चारा दे, हर दस दस दिन पे नेटिंग वगैरह करा करके तीस से चालीस परसेंट ग्रोथ ले सकते हैं। तो किसान भाई आशा करते हैं कि वीडियो देख करके आपको हंड्रेड परसेंट सेवली समझ में आ गया होगा कि ठंड के महीनों में आईएमसी कार्प का ग्रोथ होता है या नहीं होता। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और हमारे YouTube channel smart fish farming को सब्सक्राइब करें। तो किसान भाई अभी के लिए आपसे विदा लेते हैं। कल एक machlipalan से रिलेटेड नई जानकारी लेकर के आप सबके सामने फिर उपस्थित होंगे। तो अभी के लिए नमस्कार।